Hello, welcome back to my channel Priyanka Kumari 94 kitchen. मैं प्रियंका आप सभी को स्वागत करती हूँ। आप सभी के लिए ये देखिए कितनी टेस्टी और चटपटी अचार की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये हरी मिर्च की अचार बहुत ही झटपट बिना धूप दिखाए ये मिनटों इंस्टेंट ये अचार है, बहुत ही झटपट बन जाती है और आप देख सकते हैं कितनी लाजवाब लग रहे भरवा अचार है। इस तरह से आप एक बार आप अचार बना लीजिएगा तो आपको ये बार बार बनाने का मन करेगा। और देखिए, अब वीडियो में बने रहिए, मैं बताती हूँ किस तरह से बनाना है। और देखिए फ्रेंड, कितनी चटपटी आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कि ये कितनी स्वादिष्ट और चटपटी तीखी अचार है। कभी कभी हम ऐसा होता है कि हम ये अचार बहुत ही स्वादिष्ट है। चलिए देर ना करते हुए बनाना स्टार्ट करें। देखिए मैंने अचार डंठल इसे धोकर मैंने सुखा दिए हैं अच्छी तरह से। आप कपड़े से पोंछ सकते हैं, देख सकते हैं ये सूख चुकी है। और इसका अब हम डंठल तोड़ लेंगे इस तरह से, क्योंकि डंठल के साथ आप बनाइएगा तो अचार ख़राब हो जाती है जल्दी। और डंठल तोड़ के बनाइएगा तो ये आप जितने साल भर भी रख सकते हैं और ये अचार कभी ख़राब नहीं होती। और मेरे तरीके से बनाइएगा तो ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी और खाने में बहुत ही चटपटी और तीखी है। और ये इसे खाकर आप मस्त हो जाइएगा। देखिए अब हम सभी को इसी तरह से तोड़ लिए हैं फ्रेंड। तो लीजिए फ्रेंड, हमने सभी को तोड़ लिए। अब इसको हम देख सकते हैं, इसमें बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो अचार ख़राब हो सकती है। मेन चीज़ बात को यहीं ध्यान रखना है। और ये और आप देख सकते हैं अब इसे हम दो भागों में इस मिर्ची को काट लेंगे। और देखिए आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से आप काट लीजिए चाकू के सहायता या कैंची के सहायता से या हंसिया के सहायता से, जो भी आपके पास अवेलेबल हो उससे काट लीजिएगा, तभी ये अचार और भी स्वादिष्ट लगेंगे और मिर्ची भरुआ के अचार जैसे लगेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, मैंने आपको दिखा रही हूँ कि इसी तरह से काट लेना है। तो लीजिए फ्रेंड, मैंने सभी को काट लिया है। इसी तरह से आप देख सकते हैं ये मिर्ची 200 ग्राम है। मैं 200 ग्राम के हिसाब से ही सभी मसाले अकॉर्डिंग बताऊंगी। तो लीजिए फ्रेंड, इसमें बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आपकी अचार ख़राब हो सकती है। और यही बात आप ध्यान में रखिए। मैं इसीलिए बार बार इसे दिखा रही हूँ कि देखिए ये बिल्कुल सूखा हुआ है। आप चाहे तो पोंछ कर धोकर इसे पंखे के नीचे या थोड़ी सी धूप लगा देंगे तो ये पानी बिल्कुल सूख जाएगी। और देख सकते हैं ये हमारी बिल्कुल सूखी हुई है। चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं।
तो लीजिए फ्रेंड, हमने गैस पे पैन चढ़ा दिए हैं एक चम्मच इसमें मेन तो इसमें मेन चीज़ मैं सौंफ डालिएगा ज़रूर तो मैं एक चम्मच सौंफ डाल रही हूँ फ्रेंड। अब फ्रेंड हम इसमें एक चम्मच जीरा रखेंगे। आप खड़े वाले जीरे, साबुत जीरे होते हैं, वही रखना है। सभी को अभी गैस बंद करके ही रखना है, तब सभी मसाले रखा जाए। अब एक चम्मच हम मेथी रखेंगे फ्रेंड। और अभी गैस बिल्कुल नहीं जलाना है। गैस बिना जलाए ही सभी मसाले पहले रख लेंगे, उसके बाद ही भूनना स्टार्ट करेंगे। तो अब हम एक फ्रेंड इसमें एक चम्मच पचफोरना रखेंगे। नहीं पचफोरना है तो ये मेथी से ही हो जाएगा काम। अब फ्रेंड इसमें हम अब पीली वाली सरसों दो चम्मच रखेंगे। जित, जितनी हमारी मिर्ची है उसी अनुसार मैं मसाले बता रही हूँ। ये मेरी मिर्च दो सौ ग्राम है, इसीलिए इतना ही सामान रखना है। अब हम सभी सामान रख दिए हैं फ्रेंड तो अब चलिए गैस को बारते हैं और इसको लो फ्लेम पर इसे भूनेंगे फ्रेंड। तो लीजिए मैं इसे बिल्कुल, इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर कलर चेंज नहीं करना है, बिल्कुल लो फ्लेम पर थोड़ी सी रोस्ट करनी है। तो लीजिए फ्रेंड, हम इसे चलाते हुए लगातार इसे सिर्फ़ रोस्ट करेंगे थोड़ी देर मतलब दो मिनट इसे रोस्ट करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड, मैं इसे चलाते हुए रोस्ट कर लूँगी। तो लीजिए फ्रेंड, अब इसे हम रोस्ट कर ले रहे हैं। तो इसे अब रोस्ट करने के बाद हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो लीजिए इसे हम थोड़ी सी हिला उला कर इसे और भी अच्छी तरह से कर लेते हैं। अब एक बर्तन लेकर इसे हम निकाल लेंगे फ्रेंड। ज़्यादा देखिए बिल्कुल ये कलर चेंज नहीं हुआ है, थोड़ी सी ही इसे करनी है। अब चलिए इसी पैन को हम फिर से गैस पे चढ़ा देती हूँ। अब इसमें हम तेल रखेंगे फ्रेंड, एक चम्मच ही रखिएगा, मैंने थोड़ा ज़्यादा ही रख लिया था फ्रेंड। तो अब देखिए मैं फ्रेंड इसमें हम तेल रखकर अब इसको हम गर्म कर देंगे। बिल्कुल धुआंधार गर्म करनी है ताकि ये इसमें से धुआँ जब रिलीज़ करने लगे तो बंद करना है, क्योंकि इसे ठंडे होने के लिए छोड़ना है फ्रेंड। तो मैं पहले ही इसे तेल को गर्म कर ले रही हूँ फ्रेंड। और देख सकते हैं ये आप सरसों का ही तेल यूज़ करिएगा, क्योंकि सरसों का तेल अचार में बहुत ही स्वादिष्ट अचार का स्वाद बढ़ाता है, इसीलिए सरसों का तेल प्रयोग करिए। तो लीजिए फ्रेंड, तो लीजिए फ्रेंड, ये तेल गर्म देख सकते हैं आप, ये धुआँ निकल रही है, आपको दिखा रही हूँ। अब इसी में हम इसका फ्लेम इसका फ्लेम बंद कर दिए हैं। अब इसी में हम फ्रेंड हींग एक चुटकी रखेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, अब इसमें हम हींग रख के इसको अब साइड करते हैं और चलते हैं अगला प्रोसेस की तरफ़। तो लीजिए फ्रेंड, हमने इसको साइड कर दिया। अब हम ले लिए हैं एक मिक्सी बॉल। अब इसमें हम सभी मसाले को रख कर इसका हम पाउडर बना लेंगे। इसका पाउडर दरदरा ही बनाइएगा क्योंकि अचार में दरदरा ही पाउडर अच्छी लगती है। तो लीजिए फ्रेंड, हमने इसे ढक्कन बंद करके पे पाउडर बना लिए हैं। अब पाउडर को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसे दरदरा ही पीसा है और अब इसे हम एक साइड करते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड आप इसी तरह पीस कर तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, अब हम मर्चे की तरफ़ चलते हैं। तो ये देखिए मर्चे हमने रख लिए हैं। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच हम हल्दी पाउडर ऐड कर रहे हैं फ्रेंड, क्योंकि कलर चाहिए और अचार में हल्दी रहना चाहिए। और एक चम्मच ही कश्मीरी लाल मिर्च कर रही हूँ। और दूसरी मिर्च नहीं रखना है, सिर्फ कश्मीरी लाल मिर्च रखना है क्योंकि ये तीखी नहीं होती, इसीलिए कलर के लिए रखना। अब इसी में हम नमक ऐड करेंगे फ्रेंड। तो लीजिए फ्रेंड, हमने नमक ऐड करके अब इसे मिक्स कर ले रही हूँ फ्रेंड। अब थोड़ी देर बाद इसमें हम रखेंगे अगला सामान। तो आप फ्रेंड इसमें बने रहिए और ये अचार आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी थी और इसी तरह बनाइए। तो इसे चलाते हुए फ्रेंड थोड़ी देर मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें हल्दी और मिर्ची और नमक इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब इसी में हम फ्रेंड आपके पास नींबू हो तो नींबू रख लीजिए, नहीं तो vinegar हो तो vinegar, वाइट vinegar इसमें रखिएगा तो ये अच्छी तरह से इसमें थोड़ा खट्टापन भी आएगा और ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँगे, रूखा रूखा नहीं। अब इसी वक्त हम सभी जो मसाले रखे थे इसी में ऐड करेंगे फ्रेंड। तो लीजिए मैंने सभी जो पाउडर बनाकर रखे थे मसाले इसी में ऐड कर ले रही हूँ और सभी को चला ले रही हूँ। तो फ्रेंड मैं देखिए ये सभी को मिक्स करती हूँ। मिक्स करने के बाद मिलती हूँ आपसे फ्रेंड। तो फ्रेंड ये मिक्स हो चुका है। अब चलिए हम तेल की तरफ़ चलते हैं। ये देखिए तेल हमारी ठंडा हो चुकी है। आप इसी तरह से ठंडे करके ही तेल लीजिएगा, बिल्कुल गरम नहीं रहना चाहिए। ये देखिए थोड़ी गुनगुना चलेगा। तो फ्रेंड हम हम इसी में अब रख लेंगे मिर्ची सभी और मसाले और इसी को मिक्स कर लेंगे। तेल थोड़ा कम ही लीजिएगा फ्रेंड, मेरा थोड़ा ज़्यादा हो चुका था। तो लीजिए फ्रेंड मैं सभी को रखकर इसमें तो लीजिए फ्रेंड ये देखिए ये मिक्स करके ये चटपटी अचार तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं।
तो लीजिए फ्रेंड, ये बनकर तैयार हो चुकी है। अब चलिए इस तरह से एक अब बोतल लीजिएगा आप और सुखाकर इसमें रख लीजिएगा ताकि ये बहुत दिनों तक आपका ये अचार चल सके। तो लीजिए फ्रेंड, मैं अब सभी को इसी में रख रही हूँ और ये अचार बहुत ही स्वादिष्ट और अमेजिंग है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये शादी ब्याह सभी फंक्शनों में या आप घर में बनाकर खा सकते हैं और झटपट बन जाती है ये अचार। तो सभी को फ्रेंड मैं इसी तरह इसमें जार में <coughs> मैं रख लूँगी। तो वीडियो कहीं से अगर आपको फ्रेंड अच्छी लगी हो तो वीडियो को like and share and subscribe करिए। तो लीजिए फ्रेंड, मैं सभी को इसी तरह पैक कर ले रही हूँ और देख सकते हैं ये पैक हो चुका है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय। अगर वीडियो हमारे तो मिलेंगे अगली नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में, तब तक bye bye friend, take care, thank for watching.